दोस्तों, Arjuna Trophy 2023 का पंपलेट आ चुका है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, Kumputa यानी कि Gorabandha में एक ज़बरदस्त फुटबॉल टूर्नामेंट देखने को मिलता है हर साल। तो इस बार का पंपलेट आ चुका है और इसमें कितने टीम पार्टिसिपेट कर सकते हैं और कितना एंट्री फीस है और प्लस प्राइस लगभग लगभग कितना है उसके बारे में बात करेंगे और साथ में नियम क्या क्या इस बार का है वो भी देखेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और लाइक कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा।
तो क्या लिखता है, प्रिय
प्रिय खिलाड़ी एवं खेल प्रेमी दोस्तों, आप सभी को सूचित किया जाता है कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी मिलन संघ के द्वारा Kumputa maidan Gorabandha Telco jamshedpur में 2 दिवसीय फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। 2 दिवसीय फुटबॉल प्रतियोगिता यानी कि 9 दिसंबर और 10 दिसंबर को होने वाली है। इसी साल 9 दिसंबर और 10 दिसंबर को होने वाली है। ठीक है, एंट्री फीस की बात करेंगे तो 11,000 रुपया है और एंट्री का लास्ट डेट जो है वो 25/11/2023 को यानी कि 25 नवंबर को इसका लास्ट डेट है। और प्राइस की बात करेंगे तो यहाँ पर मिलन संघ के द्वारा मोटा मोटी 5 लाख रुपये तक का खर्चा किया जा रहा है। तो विनर को यहाँ पर 2 लाख रुपये दिया जाएगा, ठीक है, साथ में ट्रॉफी और प्लस जर्सी सेट दिया जाएगा। रनर को 1,50,000 रुपये दिया जाएगा, प्लस ट्रॉफी प्लस जर्सी रहेगा। थर्ड प्राइज जो है वो है 50,000 रुपया plus trophy plus jersey. Fourth prize जो है वो है 50,000 रुपया प्लस ट्रॉफी प्लस जर्सी है। बेस्ट गोलकीपर उसको मिलेगा मोबाइल सेट। और hero of the tournament, tournament में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला को क्या मिलेंगे, LCD TV दिया जाएगा। अच्छा, इसमें नियम क्या क्या है इस बार का देख लेते हैं। यह खेल सुबह 8 बजे से प्रारंभ होगी। खेल में रेफरी एवं कमेटी की निर्णय ही अंतिम निर्णय माना जाएगा। इस खेल में अनुशासनहीनता टीम को बर्खास्त या रद्द किया जाएगा। इस खेल में 9-9 खिलाड़ी होंगे, अतिरिक्त 3 खिलाड़ी होंगे। इस खेल में शॉर्ट मोजा या एप्रॉन जर्सी नहीं चलेगा। इस खेल में सभी टीमों को समय पर आना अनिवार्य है, जो कि टीम समय पर नहीं आने पर वॉक ओवर दी जाएगी।
इस प्रतियोगिता में अनुशासित टीम को पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इस खेल में कमेटी का ही फुटबॉल से खेला जाएगा। खुशी की बात है, आपको फुटबॉल लेके जाने का भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर कमेटी का फुटबॉल से खेला जाएगा। इस खेल में जो टीम हार जाती है तो उस टीम के अतिरिक्त खिलाड़ी बिना खेला हुआ दूसरे टीम में खेल सकता है, यानी कि एक्स्ट्रा जो खिलाड़ी था वो दूसरा टीम से खेल सकता है। इस प्रतियोगिता में first round, second round, quarter final के सभी मैच 30-30 मिनट का होगा और सेमीफाइनल और फाइनल में 40 मिनट का होगा। यानी कि देखने में बड़ी आनंद आएगा, मज़ा आएगा, क्योंकि टाइम ज़्यादा है। खेल में ड्रॉ होने पर 5-5 पेनल्टी शॉट दिया जाएगा। इसमें भी ड्रॉ होने पर सडन डेथ होगा। इस प्रतियोगिता में खेल के दौरान किसी भी खिलाड़ी को दुर्घटना होने पर कमेटी जिम्मेवार नहीं होगा।
Disconnected.
इस प्रतियोगिता में केवल 5 विदेशी खिलाड़ी खेल सकते हैं, यानी कि एक टीम से मैक्सिमम 5 खिलाड़ी को विदेशी फॉरेनर को खिलाया जा सकता है। इस खेल में कोई भी खिलाड़ी को रेड कार्ड मिलने पर 2 गेम के लिए प्रतिबंध होगा। कोई भी खिलाड़ी मैनेजर एवं कोच खेल के दौरान मिसबिहेव करता है तो उस टीम को कमेटी द्वारा निर्णय लिया जाएगा, यानी कमेटी उसके ऊपर कुछ भी विचार कर सकती है। और ज़्यादा जानकारी के लिए इस पर संपर्क कर सकते हैं, जो कि चेयरमैन है। तो दोस्तों, इंतज़ार कीजिए 9 दिसंबर और 10 दिसंबर का एक ज़बरदस्त मुकाबला, ज़बरदस्त रोमांचक गेम देखने को मिलने वाली है हम सभी को। तो इसी के साथ वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे। आपने कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.